नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि जिस तरीके से बहुत सारे लोगों के सामने अंधापन मतलब आता है, मुझे भी पहले से मतलब पहले और आज भी मतलब मैं सच कहता हूँ कि ऐसे लोगों को जो मतलब नॉर्मल नहीं है हमारे जैसे, मतलब कोई अंधा है, कोई अपाहिज होता है, ऐसे लोगों को आज भी जब देखता हूँ तो एक बहुत मतलब बुरा लगता है कि ऐसा आखिर क्यों मतलब इन लोगों के साथ होता है। एक तो अगर देखा जाए तो नॉर्मली ज़िंदगी में बहुत सारे दुख पड़े हैं, तो इनके सामने तो मतलब ऐसे बड़े बड़े दुख है कि जो मतलब शायद कभी भी उनके सामने कम ना हो। तो आज हम जो कहानी देखने वाले हैं थोड़ा सा इसके बारे में हम रूबरू हो सकते हैं। मैं पूरी तरीके से नहीं कहूँगा ये कहानी कितनी भी हमें सीख दी, लेकिन फिर भी मैं मतलब आज भी भगवान से यही प्रार्थना करूँगा एक इमोशनली मतलब मन को लेकर कि जितना हो सके आप सब लोगों को एक अच्छी ज़िंदगी देना, एक ऐसा किसी को भी ना बनाना। आज की जो कहानी है दोस्तों वो बॉब नाम के एक इंसान की है और वो एक अंधा इंसान था और वो मतलब किसी तरीके से अपनी ज़िंदगी जी रहे थे। और बॉब हमेशा मतलब बहुत ही ज़्यादा चिंता में रहते थे कि आखिर उनके सामने ऐसी ज़िंदगी क्यों आई कि वो एक नॉर्मल इंसान नहीं है, वो हमारे जैसे इस दुनिया को मतलब नहीं देख सकते। तो इस तरीके से वो दुखी थे। एक बार दोस्तों बॉब के मतलब पुनर्जन्म को जब देखा गया तब उन्होंने ये कहा है कि पुनर्जन्म को मतलब उनके आत्मा के जो सफ़र है उसको जब देखा गया तब उस तरीके से जो उनको बातें पता चली, थोड़ी सी हैरान कर दे देने वाली ये बातें हैं। बॉब की आत्मा ने मतलब जिस तरीके से देखा तो हमें ये पता चला तो उनको कि बॉब का जो ये जन्म था वो एक नॉर्मल इंसान का जन्म था, वो अंधे बन के ही इस दुनिया में आएंगे ऐसा नहीं था। लेकिन बाद में हालात कुछ इस तरीके से हुए, एक नर्स की गलती के वजह से उनके मतलब शरीर में कुछ आँखों की जो मतलब ये होती है नस वगैरह, उसमें कुछ ऐसा कुछ ऐसा केमिकल जैसा कुछ भेजा गया था जिसके वजह से उनके सामने अंधापन आने वाला था। तब बॉब की आत्मा को कहीं ना कहीं ये मैसेज दिए गए, उस वक्त की बात है जब उनका जन्म हुआ था, तब उनके आत्मा को कहीं ना कहीं ये मैसेज कहे गए थे कि तुम्हारा जो मतलब जिस शरीर का तुमने चयन किया था वो शरीर कहीं ना कहीं जिसका है वो अंधा मतलब इंसान होगा, इसलिए तुम अपना डिसीजन लो कि तुम्हें क्या करना है। अगर तुम चाहे तो पीछे भी अपना पाँव ले सकते हो, बाद में मतलब तुम जन्म ले सकते हो, या फिर चाहे तो इस अंधेपन से भी तुम गुजरने की कोशिश कर सकते हो। और उसको ये भी कहा गया कि अगर तुम इस परिस्थिति से गुजरे तो तुम्हारी आत्मा का भी बहुत अच्छा प्रोग्रेस हो सकता है और तुम बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हो। बॉब ने इसके बारे में थोड़ा सोचा और उसने ये सोचा कि मैंने बहुत सारे ऐसे नॉर्मल जीवन लिए हैं तो मैं एक बार ऐसे जीवन का चयन करके देखता हूँ। तब क्या हुआ दोस्तों कि तब बॉब के साथ बॉब की एक सोलमेट थी, उसको ये पूछा गया उस जीवन में वो बॉब की पत्नी बनने वाली थी और उसके साथ अपनी पूरी ज़िंदगी बिताने वाली थी। तब उसको भी पूछा गया कि तुम्हारा जो पति बनने वाला था इस दुनिया में, इस जीवन में, तो वो अंधा ही मतलब जीवन में आगे बढ़ेगा, तो तुम उसके साथ क्या रहना पसंद करोगी। तो उसको भी मतलब चॉइस दी गई कि तुम आगे मतलब इस जीवन को कंटिन्यू करेगी कि नहीं करोगी। तब उसने ये कहा कि मेरी प्रोग्रेस जो है वो इतनी अब तक नहीं हुई है कि मैं एक अंधे पति को संभालूँ। उसने जो सच है वही कहा।
और उसने कहा कि मैं बाद में ये सारी चीज़ों के बारे में सोचूंगी, लेकिन फ़िलहाल ये मैं उसके लिए मन से तैयार नहीं हूँ। तब उसको कहा गया कि हाँ ठीक है, अगर तुम तैयार नहीं हो तो बॉब की ज़िंदगी आगे उस तरीके से अलग मतलब राह बनाई जाएगी उसकी आत्मा की, जिस तरीके से वो पृथ्वी पर आकर जिएगी। तब लेकिन बॉब उस वक्त तैयार हो गया और उसने उसकी जो पत्नी की मतलब सोल थी उसके भी जो डिसीजन था उसका भी सम्मान किया। और इसलिए दोस्तों बॉब ने इस जीवन में कहीं ना कहीं अंधेपन का मतलब अंगीकार किया था। तो इस तरीके से भी बहुत बार घटनाएं होती है। हम बहुत बार ये कहते हैं कि मतलब आत्मा डायरेक्ट, बहुत लोगों को आज भी लगता है कि हमें डायरेक्ट पृथ्वी पर भेजा गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमारे आत्मा ने ही हमारे जीवन के जो बड़े बड़े मतलब दुख है या फिर सुख है, इनको अपने खुद से उसने चुना होता है। इसके पीछे बहुत सारी ऐसी बातें होती है जिस वजह से हमें ये जीवन मिला, इस तरीके से हालात आज हो रहे। लेकिन बॉब जैसे भी कुछ ऐसे जन्म होते हैं जहाँ पर उसने वो चॉइस नहीं किया था, उसने उसका चुनाव नहीं किया था, लेकिन फिर भी वो ऐसी घटनाएँ घटी, इसलिए उसको अपने जीवन में कुछ अलग तरीके से मतलब आगे बढ़ना पड़ा। वो बहुत ज़्यादा दुख शायद उसके सामने आए, लेकिन उसको ये भी कहा गया कि तुम्हारी इससे बहुत अच्छी प्रोग्रेस होगी और इस वजह से तुम अपने जीवन में मतलब बहुत ही आगे भी जा सकते हो। तो ये बात थोड़ी सी बहुत लोगों को नाइंसाफ़ी वाली भी लग सकती है, लेकिन आत्माएं ऐसे जीवन का चयन बहुत बार करती है। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, ये सीधे सीधे कहने की बात मतलब मैं यही देखकर कह रहा हूँ क्योंकि आज की दुनिया में हम बहुत सारे ऐसे लोगों को देखते हैं जो नॉर्मल नहीं है। तो इस वजह से आत्माएं बहुत बार ऐसे जीवन का चयन करती है। ये मतलब आत्मा की सृष्टि का एक भाग है, उस तरीके से हमें एक्सेप्ट करना होगा। लेकिन ये जो जीवन है वो हमेशा इस तरीके से नहीं रहने वाला। आज अगर कोई अंधा है या फिर कोई अपाहिज है तो वो हमेशा वैसे ही जन्म लेगा, ऐसा ज़रा भी नहीं होगा। उनके बहुत सारे जो जन्म होते हैं वो एक नॉर्मली तरीके से होते हैं, लेकिन कुछ जन्मों में उनको ऐसे जीवन का चयन करना पड़ता है। तो ऐसी जो बातें हैं वो हमें मतलब यही सिखाती है कि जितना हो सके जैसा अभी हमारा जीवन है सुख दुख के साथ या फिर कोई भी परेशानी के साथ, तो उसको एक्सेप्ट करो और उसमें कुछ अच्छा करने की कोशिश करो। अगर हम अपने आत्मा को बहुत ही अच्छे से प्रोग्रेस करते हैं तो हम इतनी ऊंचाई तक जाएंगे जहाँ से हमें फिर से पृथ्वी पर भी आना नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से मैं आपको कह रहा हूँ कि जितना हो सके अच्छे कर्म से हमें जीवन में आगे बढ़ना होगा। तो दोस्तों हम अपनी अगली वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे। तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पांच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।